राजस्थान की खूबसूरती तो यहाँ पे आके ही पता चला कि राजस्थान कितना खूबसूरत है, उसे हम अपने लफ्ज़ों में नहीं बयां कर सकते। इतना ज़्यादा खूबसूरत लगा, इतना ज़्यादा अच्छा लगा। पर हाँ जिस टेंट हाउस में सनसेट रिजॉर्ट में जहाँ हम लोग रुके थे, वहाँ की तो खूबसूरती को तो बयां भी नहीं कर पा रही थी मैं। और ये थोड़ा सा वीडियो मुझसे छूट रहा था तो मैंने सोचा कि इतना खूबसूरत इस टेंट हाउस का जो व्यू है आप लोग के साथ शेयर करूँ, ऐसे कैसे मैं छूटने दूँ। तो ये है टेंट हाउस का लग्जरी रूम जो कि हम लोग जब निकलने वाले थे तो निकलने के थोड़ी देर पहले ही वहाँ के मैनेजर ने बोला कि आप लोग यहाँ ज़रूर टहल लीजिए और बहुत ही अच्छा रिजॉर्ट है। अगर अगली बार आप लोग को आना होगा तो आप सीधे हमारे यहीं से ही मतलब कांटेक्ट नंबर दिए थे, आप यहीं से ही अपना बुकिंग करें या फिर आपके कोई आसपास रिलेशन का कोई आना चाहे तो यहीं से ही बुकिंग करवा सकते हैं। अच्छा खासा डिस्काउंट भी देंगे। और यहाँ की खूबसूरती तो जिस टेंट हाउस में हम लोग रुके हुए थे, सच बता रहा उससे तो कई ज़्यादा गुना अच्छा लग रहा था, खूबसूरत लग रहा था। वैसे ये जो टेंट हाउस है एक साइड में ही बना हुआ है। यहाँ पे ज़्यादातर विदेश से भी जो मेहमान आते हैं राजस्थान में घूमने के लिए, वो वहीं से ही बुकिंग कर लेते। बहुत ही ज़्यादा प्यारा सजा हुआ था, इतना ज़्यादा प्यारा तो कोई अपना घर भी सजा के अच्छे से नहीं रख पाएगा जितना प्यारा ये टेंट का कमरा होते हुए भी इतना ज़्यादा एकदम राजसी कमरा लग रहा था, बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा था। तो वहाँ के मैनेजर ने घूम घूम के हम लोग का यहाँ का जो व्यू था दिखाया, रूम का डेकोरेशन रूम, यहाँ के जो बाथरूम्स इतने खूबसूरत, ड्राइंग रूम, यहाँ इसी रूम के अंदर अलग से पर्सनल स्विमिंग पूल भी दिया गया है। तो इन सब का रेट भी वही होगा, लाख पचास हज़ार रुपये रात वाला। तो देख के बहुत ही अच्छा लगा, अगर पहले से पता होता तो इसमें भी हम लोग ट्राई करते, क्योंकि इस समय डिस्काउंट चल रहा है। लोग बता रहे हैं फेस्टिवल न्यू ईयर के हिसाब से दाम इसका जो है घटते बढ़ते रहते। बहुत ही ज़्यादा सुंदर व्यू लगा। और इस रिजॉर्ट के अंदर अलग अलग थोड़े थोड़े से चार पांच टेंट हाउस बना के बीच में उनका पर्सनल स्विमिंग पूल था, पर कोई कोई कमरे के अंदर ही स्विमिंग पूल पर्सनल दे रखे थे। तो हम लोगों ने टहल घूम लिया, उसके बाद फिर हम लोग निकल गए घूमने के लिए, क्योंकि आज शाम की हमारी ट्रेन थी। तो ट्रेन वाला तो आप लोग के साथ वीडियो शेयर कर ही दिया था, पर इतना वीडियो मेरा रह गया था वहाँ का, तो मैंने सोचा ये भी आप लोग के साथ शेयर कर दूँ यहाँ के लग्जरी रूम का। फिर वहाँ से थोड़ा दूर पे मार्केट था, मार्केट में हम लोग घूमे टहले, थोड़ा बहुत सामान जो भी पसंद आया लिया। वैसे तो वहाँ इतना ज़्यादा महंगा सामान है, वैसे भी महंगा क्यों ना हो, वहाँ रेगिस्तान में बंजर जगह पे जहाँ पानी नहीं है, खाना नहीं है, कुछ भी व्यवस्था नहीं है, वहाँ की चीज़ें तो महंगी होनी ही है। वहाँ एक पैकेट का मैगी अगर आप बनवा के लेंगे वो भी आपको हंड्रेड रुपये का पड़ रहा था। फिर वहाँ से आसपास में जो भी छोटा मोटा मार्केट था हम लोग घूमे टहले, थोड़ा बहुत सामान जो भी लेना था लिए, ज़्यादा कुछ नहीं लिया, क्योंकि हर एक चीज़ हमारे यहाँ से कम से कम हज़ार डेढ़ हज़ार रुपये।
ज़्यादा महँगा यहाँ पे लग रहा था तो ऐसा कुछ नहीं लिया, बस थोड़ा बहुत कुछ लिया। फिर वहाँ के आसपास और भी घूमने टहलने वाली जगह थी, जैसे ये भी किसी राजा के था यहाँ पे घूमना टहलना, राजा का, रानी का हुआ करता था, नौका विहार हुआ करता था। तो ये भी जगह ऐसे ही कुछ था, मुझे इसका नाम नहीं पता है, उस समय तो पता था, अभी के लिए मुझे भूल गया है। तो ये भी नाम जो है ये भी जो जगह है बहुत ही ब्यूटीफुल सा लग रहा था। थोड़ा सा ये भी वीडियो क्लिप मैंने लिया था, आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। यहाँ पे लोग वोटिंग कर रहे थे, मुझसे भी हस्बैंड बोले चलो वोटिंग करते हैं, पर इतना धूप गर्मी ने परेशान कर रखा था। और वैसे भी हम लोग यूपी साइड से हैं, गोरखपुर नौका विहार, अयोध्या नौका विहार और बनारस नौका विहार, इन सब में बहुत सारा मैंने वोटिंग किया है। तो मैंने कहा नहीं, और मैं यहाँ वोटिंग नहीं करूँगी।